अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। इस्लाम पर एतराज़ करने वाले अपनी इस्लाम दुश्मनी में कभी रुकते नहीं। हर एतराज़ का जवाब बार बार और कई बार दो, लेकिन फिर भी ये लोग वही झूठा एतराज़ पेश करते रहेंगे। आइए एक और एतराज़ देखते हैं, ये वीडियो देखें।
कुरान पर आते हैं, पारा दो सूरा दो। अल्लाह मियां कहते हैं कि महिलाएं मासिक धर्म में गंदगी हो जाती है, उनसे दूर रहो, उनको कोने में पड़ा रहने दो, और जब वो साफ सुथरी हो जाए, जब वो पाक साफ हो जाए, तो उनके पास जाकर के वो करो जो मैं तुम्हें बता रहा हूं। अगली आयत में फिर बताते हैं अल्लाह मियां कि क्या करना फिर है कि ये तुम्हारी पत्नियां तुम्हारी खेती है, इनमें जैसे चाहो खेती करो, जैसे चाहो हल चलाओ, मतलब कि जैसे चाहो संभोग करो, ये तुम्हारी गुलाम है। बहुत सम्मान सिखाया है अल्लाह मियां ने इस संसार में इस्लामियों को, बहुत सम्मान सिखाया है मातृशक्ति के प्रति।
प्यारे मित्रों, अब आइए सबसे पहले हम वो आयत और उसका तर्जुमा देख लें जिसका हवाला दिया गया है। कुरान सूरा नंबर दो आयत नंबर दो सौ बाईस और दो सौ तेईस में। याद रहे, आप इसका तर्जुमा बगौर सुनें। अल्लाह फरमाता है, और लोग आपसे हैज़ के बारे में पूछते हैं, आप कह दीजिए कि वो गंदगी है, लिहाजा हैज़ की हालत में औरतों से अलग रहो और जब तक वो पाक ना हो जाएं उनसे कुर्बत यानी जिमा ना करो। हाँ, जब वो पाक हो जाएं तो उनके पास उसी तरीके से जाओ जिस तरह अल्लाह ने तुम्हें हुक्म दिया है। बेशक अल्लाह उन लोगों से मोहब्बत करता है जो उसकी तरफ कसरत से रुजू करें और उनसे मोहब्बत करता है जो खूब पाक साफ रहें। तुम्हारी औरतें तुम्हारी खेती की तरह हैं, इसलिए अपनी खेती में जिस तरह चाहो आओ। यानी औरत महज तफरीह गाह नहीं बल्कि खेती की तरह है जिससे नस्ल इंसानी की पैदाइश मकसूद है। और अपने मुस्तकबिल की फ़िक्र करो, यानी अपनी नस्ल बरकरार रखो और अल्लाह की नाराज़गी से बचो। और ख़ूब जान लो कि यकीनन तुम्हें एक दिन उससे मिलना है। और ऐ नबी, आप मोमिनों को खुशखबरी सुनाकर हिदायतों पर अमल करने की मुबारकबाद दीजिए। अब आप खुद देखिए कि एतराज़ करने वाले ने कुरानी आयत का तर्जुमा किस तरह गलत करके अपनी बात कुरान पर थोपने की कोशिश की है। आयत के सबसे पहले हिस्से का तर्जुमा यूँ करना कि महिलाएं मासिक धर्म में गंदगी हो जाती हैं, जबकि कुरान में है वयसअलूनका अनिल महीज़, यानी लोग आपसे हैज़ के बारे में पूछते हैं। कुल हुआ अज़ा, तो ऐ नबी आप कह दीजिए कि हैज़ गंदगी है। अब भला बताएं, इसमें हैज़ यानी यमसी वाली औरत को तो गंदगी नहीं कहा गया, बल्कि हैज़ के खून को गंदगी कहा गया। लेकिन जब एतराज़ करने वाले के दिमाग में गंदगी भरी हो तो उसका तर्जुमा ऐसे ही करेगा। क्या कोई एक भी इंसान ऐसा है जो हैज़ के खून को गंदगी ना मानता हो? आखिर इसमें एतराज़ वाली क्या बात आ गई? कुरान में अज़ा का लफ्ज़ इस्तेमाल हुआ है जिसके माना गंदगी के भी हैं और बीमारी के भी। हैज़ सिर्फ एक गंदगी ही नहीं बल्कि तिब्बी हैसियत से वो एक ऐसी हालत है जिसमें औरत तंदुरुस्ती की बनिस्बत बीमारी से करीब तर होती है। फिर अगले टुकड़े का तर्जुमा करना कि उनसे दूर रहो और उनको एक कोने में पड़ा रहने दो, ये तर्जुमा भी गलत है। कुरान ने तो सिर्फ ये कहा कि उनसे सेक्सुअल रिलेशनशिप ना बनाओ हैज़ के दिनों में। इसी को कुरान ने मुहज़्ज़ब अंदाज में कहा कि उनसे अलग रहो और कुर्बत यानी इंटरकोर्स ना करो। कुरान मजीद इस किस्म के मामलात को इस्तिआरों और किनायों में बयान करता है, इसलिए उसने अलग रहो और करीब ना जाओ के अल्फाज इस्तेमाल किए हैं। मगर इसका मतलब ये नहीं कि हाइज़ा औरत के साथ एक फर्श पर बैठने या एक जगह खाना खाने से भी एतराज़ किया जाए और इसे बिल्कुल अछूत बनाकर रख दिया जाए, जैसा कि यहूदी और बाज़ हिंदू और बाज़ दूसरी कौमों का दस्तूर है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस हुक्म की जो तौज़ीह फरमा दी है उससे मालूम होता है कि इस हालत में सिर्फ फ़ेल मुबाशरत से परहेज़ करना चाहिए, बाकी तमाम ताल्लुकात बदस्तूर बरकरार रखे जाएँ। सही मुस्लिम हदीस नंबर दो सौ अट्ठानवे में है, हज़रत आयशा कहती हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझसे फरमाया, मुझे मस्जिद में से चटाई या मुसल्ला ला कर दे दो। तो आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ने कहा, मैं हायज़ा हूँ। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम्हारा हैज़ तुम्हारे हाथ में नहीं है। इससे ये बात बिल्कुल वाज़ेह हो गई कि हैज़ के दौरान सिर्फ जिनसी ताल्लुकात और संभोग से मना है। इसी तरह सुनन नसई हदीस नंबर तीन सौ पचासी में है कि उम्मुल मोमिनीन हज़रत मैमूना रज़ी अल्लाह तआला अन्हा से रवायत है, फरमाती हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपना सर मुबारक हम में से किसी की गोद में रखकर कुरान मजीद तिलावत फरमाते, हालांकि वो हैज़ की हालत में होती थी। इसी तरह हम में से कोई आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की चटाई ले जाकर मस्जिद में बिछाती थी, हालांकि वो हैज़ की हालत में होती थी। अब बताएं, एमसी के दौरान औरत का मस्जिद जाकर चटाई और कपड़े लाना और अपनी हायज़ा बीवी की गोद में सर रखकर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कुरान पढ़ना इस आयत की बिल्कुल वजाहत कर देता है। फिर अगली आयत के तर्जुमे में एतराज़ करने वाले का ये कहना कि जैसे चाहो हल चलाओ, मतलब जैसे चाहो संभोग करो, ये तुम्हारी गुलाम है। अब बताइए कि सरासर इल्ज़ाम है या नहीं? कुरान ने कहीं भी ये नहीं कहा कि तुम्हारी गुलाम है। इस आयत में बतलाया गया है कि फितरतन अल्लाह ने औरतों को मर्दों के लिए सैरगाह नहीं बनाया है, बल्कि इन दोनों के दरमियान खेत और किसान का सा ताल्लुक है। खेत में किसान महज तफरीह के लिए नहीं जाता, बल्कि इसलिए जाता है कि उससे पैदावार हासिल करे। नस्ल इंसानी के किसान को भी इंसानियत की खेती में इसलिए जाना चाहिए कि उससे नस्ल की पैदावार हासिल करे। अल्लाह की शरीयत को इससे बहस नहीं कि तुम उस खेत में काश्त किस तरह करते हो, अलबत्ता उसका मुतालबा तुमसे ये है कि जाओ खेत ही में और इस गरज के लिए जाओ कि उससे पैदावार हासिल करनी है। इस आयत में अल्लाह ताला ने एक लतीफ़ किनाया इस्तेमाल करके मियाँ बीवी के खुसूसी मिलाप के बारे में चंद हकाइक बयान फरमाए हैं। पहली बात तो ये वाज़ेह फरमाई कि मियाँ बीवी का ये मिलाप सिर्फ लज्जत हासिल करने के मकसद से नहीं होना चाहिए, बल्कि इसे इंसानी नस्ल की बढ़ोतरी का ज़रिया समझना चाहिए। जिस तरह एक काश्तकार अपनी खेती में बीज डालता है तो उसका असल मकसद पैदावार का हुसूल होता है, उसी तरह ये अमल भी दरअसल इंसानी नस्ल बाकी रखने का एक ज़रिया है। दूसरी हकीकत ये बयान फरमाई कि जब उस अमल का असल मकसद ये है तो अमल निस्वानी जिस्म के उसी हिस्से में होना चाहिए जो उस काम के लिए पैदा किया गया है। पीछे का जो हिस्सा उस काम के लिए नहीं बनाया गया उसको फितरत के ख़िलाफ़ जिनसी लज्जत के लिए इस्तेमाल करना हराम है। तीसरी बात ये बताई गई कि निस्वानी जिस्म का जो अगला हिस्सा इस गरज के लिए बनाया गया है उस तक पहुंचने के लिए रास्ता कोई भी अख्तियार किया जा सकता है। यहूदियों का ख्याल ये था कि उस हिस्से में मुबाशरत करने के लिए बस एक ही तरीक़ा जायज़ है, यानी सामने की तरफ से। अगर मुबाशरत आगे ही के हिस्से में हो लेकिन उस तक पहुंचने के लिए रास्ता पीछे का अख्तियार किया जाए तो वो कहते थे कि औलाद भेंगी पैदा होती है। इस आयत ने यह गलतफहमी दूर कर दी। प्यारे मित्रों, ये मुख्तसर तफसील आपके सामने रखी गई जो एतराज़ करने वाले की बात और इस्लाम की सच्चाई और हक्कानियत क्या है उसे बताने की कोशिश की गई है। हम रब से दुआ करते हैं कि परवरदिगार हम सब को सारी दुश्मनी भुलाकर हक को अपनाने और उसे फैलाने की तौफीक अता फरमाए। आमीन। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।
ऐसे ही और वीडियोस बनाने में हमारी मदद करें।